नमस्कार दोस्तों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel viral Hindi news में स्वागत है। दोस्तों, Rahul Gandhi पर बयान देने वाले BSP नेता जय प्रकाश सिंह को पार्टी प्रमुख Mayawati ने पद से हटाया। अगले साल होने जा रहे आम चुनाव के लिए बहुजन समाज पार्टी BSP ने सोमवार को पार्टी अध्यक्ष Mayawati को प्रधानमंत्री उम्मीदवार के तौर पर प्रोजेक्ट किया है। साथ ही कहा है कि कांग्रेस अध्यक्ष Rahul Gandhi इस पद के उपयुक्त नहीं है, क्योंकि उनकी मां विदेशी मूल की हैं। लोकसभा चुनाव में पार्टी की रणनीति को लेकर पार्टी कार्यकर्ताओं को संबोधित करते हुए BSP के राष्ट्रीय कोऑर्डिनेटर वीर सिंह और जयप्रकाश सिंह ने बताया, Mayawati का देश के प्रधानमंत्री बनने का सबसे सही समय है और सिर्फ वहीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को चुनौती दे सकती हैं। जयप्रकाश सिंह के राहुल पर बयान के बाद पार्टी प्रमुख Mayawati ने उन्हें नेशनल कोऑर्डिनेटर के पद से हटा दिया है। दोस्तों, जयप्रकाश सिंह ने कहा, कर्नाटक में एच डी कुमारस्वामी को मुख्यमंत्री बनाने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका के बाद वे पावरफुल पॉलिटिशियन के तौर पर उभरी हैं। वहीं एकमात्र ऐसी dabang लीडर है जो नरेंद्र मोदी और अमित शाह की चुनावी जीत को रोक सकती हैं। दोस्तों, उन्होंने आगे कहा, वे सिर्फ एक दलित लीडर ही नहीं है बल्कि उन्हें सभी समुदायों का समर्थन हासिल है। अब समय आ गया है जब उन्हें 2019 के लोकसभा चुनाव के बाद प्रधानमंत्री बनाया जाए। Rahul Gandhi, जिन्हें कांग्रेस के प्रधानमंत्री के चेहरे के तौर पर माना जा रहा है, उसको लेकर सिंह ने कहा, राहुल अपने पिता की तुलना में अपनी मां की तरह ज्यादा दिखते हैं और उनकी मां विदेश मूल की हैं, इसलिए वे कभी भी प्रधानमंत्री नहीं बन सकते हैं। दोस्तों, मैं आप तक नई नई वीडियो पहुंचाती रहूं, इसके लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।